Rosemary is in trend nowadays, क्या ये बेनिफिशियल है और इस तरह के किसी ट्रेंड को फॉलो करना कितना सही या कितना गलत है? अगर Rosemary फ़ायदेमंद भी है, क्यों हम इसे अपने लाइफस्टाइल में अपनाएँ, in what form and in which quantity? सबसे पहले तो यही बताइए ये Rosemary है क्या?
अगर हम Rosemary की बात करें तो Rosemary एक तरीके का हर्ब है। जैसे मैं सिंपल टर्म्स में बात करूं, जैसे हमारा पुदीना होता है, मतलब वो एक मिंट जो होता है वो एक हर्ब होता है, वैसे ही ये एकदम पतली पत्तियों वाला बहुत नाजुक हर्ब वो चीज़ होती है जिसकी ब्रांच भी बहुत नाजुक होती है, पत्तियां बहुत नाजुक होती हैं। तो Rosemary एक तरीके का हर्ब है, एक तरीके का फ्लेवरिंग एजेंट है। और अब जैसे अगर हम ट्रेंडिंग की बात करें तो अब बहुत सारा रिसर्चेस भी इस पे हो रहा है, हम इस पे काम कर रहे हैं, इसके बेनिफिट्स को जानना चाह रहे हैं। But definitely yes, rosemary initially food के पर्पस से यूज़ होता था और इसके अलावा इसकी कुछ मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी हैं। और इसको अगर हम बात करते हैं तो हम इसको दोनों तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इसको फूड में, कुकिंग पर्पसेस में भी यूज़ किया जाता है as a herb, as a flavouring agent. जैसे लोग इसको टी के रूप में भी यूज़ करते हैं या इनको सूप्स में, मतलब फ्रेश फॉर्म में भी इसको यूज़ कर सकते हैं, या इसको ड्राई करके एक हर्ब की तरह भी यूज़ किया जा सकता है। जैसे हम पुदीना काम में लेते हैं या ऑरिगेनो अगर आप जानते हैं तो उसी तरीके से Rosemary भी एक हर्ब है और इसको घर पे भी सिंपल वे में उगाया जा सकता है। अगर मैं बात करूं ड्राइड फॉर्म में तो ड्राइड फॉर्म में हम इसको सूप्स में डाल सकते हैं या किसी प्रिपरेशन के मैरिनेशन में भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं एक फ्लेवरिंग एजेंट की तरह, या फिर हम इसको चाय के रूप में काम में ले सकते हैं। आजकल लोग इसको हेयर ग्रोथ प्रमोट करने के लिए ऑयल में इन्फ्यूज़ करके उसके साथ कुक करके भी हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए rosemary infused oil, rosemary infused shampoos को भी यूज़ कर रहे हैं। तो it can be use in both ways, externally as well as internally. रही बात आपके दूसरे क्वेश्चन की कि Rosemary क्यों फ़ायदेमंद है या क्यों इसको हमें यूज़ करना चाहिए, तो एंशिएंट टाइम से ही अगर मैं बात करूं तो स्पेन में स्पेशली इस पे काफ़ी काम किया जाता है और वहीं से इसका सप्लाई भी इनिशियली स्टार्ट हुआ था। तो अगर हम इसकी बात करें तो इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ काफ़ी देखी गई हैं और सबसे पहले इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, एंटी ऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। अगर मैं एंटी इन्फ्लेमेटरी बात करूं तो सिंपल टर्म्स में हम जिसको बोलेंगे कि एनाल्जेसिक प्रॉपर्टीज़ या पेन किलर या जो हमारी मस्कुलर पेन्स होती हैं उसमें इसका फ़ायदा देखा गया है, कंजम्पशन से भी या Rosemary इन्फ्यूज्ड ऑयल से भी। अगर मैं दूसरी प्रॉपर्टी की बात करूं जो एंटी माइक्रोबियल, जैसा कि मैंने कहा ये एंटी माइक्रोबियल होने की वजह से ऑल्दो कुछ researches are going on but definitely yes, इसमें हम ये भी कहते हैं कि अगर हम इसको कंज्यूम करते हैं तो ये कुछ जीआई डिस्टर्बेंसेस में भी कारगर साबित हो सकता है, जैसे inflammatory bowel disease. Although much researches are required, human studies की आवश्यकता है, बट इस पे काम हो रहा है, बट या डेफिनेटली रिकमेंडेशंस इसमें धीरे धीरे करके आ रहे हैं।
और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होने की वजह से इसका एक नया यूज़ भी अब रिकमेंड हो रहा है, which is as a food preservative. Because generally जो फूड प्रिजर्वेटिव हम आजकल बोलते हैं, प्रोसेस फूड नहीं खाना है, एडिटिव रिच फूड नहीं खाना है, ऐसी चीज़ें नहीं खानी, जितना हम आर्टिफिशियल चीज़ों का प्रयोग कम करें उतना हमारे लिए बेनिफिशियल है। तो आजकल जो Rosemary के ऊपर अब जो रिसर्चेज हो रही हैं या जो काम हो रहा है उसको एज अ फूड प्रिजर्वेटिव भी हो रहा है। Because of its anti microbial property ऐसा पाया जा रहा है कि अगर हम इसको फूड में ऐड करते हैं तो ये फूड प्रिजर्वेटिव की तरह भी एक्ट कर सकता है। Apart from adding a typical aroma, apart from adding a typical fragrance and a taste, तो it is also helpful as a food preservative. अब मैं बात करती हूँ इसके तीसरे बेनिफिट की। इसका जो तीसरा बेनिफिट जिसके ऊपर हम फोकस करते हैं या बात करते हैं वो है न्यूरो इम्प्रूवमेंट या मूड इम्प्रूवमेंट या मेंटल हेल्थ इम्प्रूवमेंट। इसको काफ़ी पर्टिकुलरली स्टडी भी किया जा रहा है for the improvement of mood. जैसे अगर हम बात करें अल्जाइमर्स के लिए भी इसका बेनिफिट, मैं ये नहीं कहूँगी कि हाँ पाया गया है, but researches are still going on. But definitely even with the help of rosemary tea, जो इसका अरोमा है, इसका एक टेस्ट है, that is known to cause mental calmness, you know, and satiety, for a better sleep, for you know relieving our mood, relieving the stress, it is found to be beneficial. So people have started moving towards rosemary tea. It is found to be beneficial for your mental health, for your mood boosting kind of a things. It is also found to be beneficial for your concentration things, you know. So it is, uh, very important for us to understand कि जितना हमारा physical health important है, जितना हमारा gut health important है, उतना ही हमें mental health भी हमारे लिए बहुत important है। तो one of the most important things which we are focusing with rosemary is mental health and mood elevation. So it is found to be very beneficial for a better sleep, for a better mood, for anxiety, uh, for relieving anxiety, for relieving stress. It is also found to be beneficial. जो इसका नेक्स्ट बेनिफिट की अगर मैं बात करूं तो जैसे मैंने आपको बोला हेयर ग्रोथ के बारे में, इस पे अभी काफ़ी फोकस हो रहा है। People are extensively using it simply by boiling it and making it like a concoction, applying it overnight, and they are really finding it benefits. Uh, as you are saying that you said very clearly कि ये trending है, तो because people are actually using rosemary as a hair growth promoter. So although not 100% scientifically proven, but yeah, definitely they are saying that it will help in, uh, you know, uh, the alopecia thing, which is the baldness, which is found very commonly under less nowadays, even under, uh, uh, in youth uh, age groups or maybe less than 40 years of age also. So it is found to be beneficial in case of alopecia also. So these are broadly the things, uh, which we can, you know, for which we should start using rosemary.
And something which is natural, something which we can you know grow at home, something which is easily and commonly available, something which is food related can be easily commonly used by masses. So why not to use it in a limitation? And it doesn't have much of calories, it is not, uh, found to have much of side effects. So definitely in a moderation, if we can start using it, it might give us health benefits.